जबरिस्वर सेना द्वारा देपारपूर से इंदर तक बाइक रेली का आयो जन्क किया गया इस बाइक रेली में बड़ी संख्या में लोगों के जूटने का अनुमान लगाया जा रहा है जबरिस्वर सेना के संरक्ष्यक राजन चोधरी ने पत्रकारों से चर्चा के दोरान बताया की उन्नेश लोका श्री अहिल्या बाइहोलकर जो सामाजिक समरसत्ता पुरोधावा सनातन कीर रक्षार्त सदेव अग्रणी रहने वाली माती श्री के आशिरवाद लेने है तू य अब बाइक रेली का आयोजन किया गया यह बाइक रेली 13 सितंबर को देपालपूर से शुरू होकर मुख्यमार्गों से होते हुए हिंदोर्क राजवारा जिसीत अहिल्या प्रतीमा पर पहुचेगी जहां सभी लोगों की द्वारा माता हिल्या से आशिरवाद लिया जाए राजेंद्रे चोधरी ने बताया कि माता हिल्या हम सभी की प्रेंड़ना है और उन से आशिरवाद लेने के लिए इस बाइक रेली में युवाव में खासी उस सुकता देखने को मिल रही है यहाँ लोग माता अहिल्या देवी के पुर्णे तीथी के उपलक्ष में हमने एक वहान यात्रा रखी है उस संदर्व में यहाँ प्रेस कांफरेंच से रही है इस यात्रा का उद्देश सिर्फ इतना है कि अहल्या माता ने भी मुगल काल में विद्वन से कई मंदिरों का जिर्णोद्धार करवाया है और हम सब लोग भी एक मंदिर के जिर्णोद्धार से जुड़े विए हैं इसलिए हम माता जी से आशिरवाद लेने जा रहे हैं कि वहाँ हमको सक्ति और सामर्थ प्रदान करे कि हम उस मंदिर का जिर्णोद्धार करने में सक्षम हूँ यह 13 दिनांग को देपालपूर से जो माता जी की प्रतिमा है राजवाडा तक महा तक निकलेगी वजब चुनावी साल है और आप बाइक रेदी पहले भी निकाल शुके हैं कैस्तरी बाइक रेदी हैं हम हमारे जो देपालपूर में वहां लगभग लगभग एक महा में हमारे एक या दो कारिक्रम तहीं हैं समरस्ता के और इतनी बाइक सामिल होगी इसमें पहां कहां से लोगा हमने आहवान किया है पुरे छेत्र से कितने लोग सामिल होंगे और कितनी बाई काईगी इसके बारे में मैं आपको नहीं बता सकता हूँ हमने अहवान किया है कि हम लोग माता अहिल्या देवी की चरण वंदना करने के लिए जा रहे हैं अब उसमें कितने लोग सम्मलित हो जाए देखते हैं आपका नाम राजेंद्र चोदरी